Hello everyone, welcome to the living chemistry. तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं oxygen carrier protein. तो oxygen carrier protein mainly दो टाइप्स के होते हैं। एक होता है हम लोग का हीम प्रोटीन, दूसरा होता है नॉन हीम प्रोटीन। एक होता है हम लोग का हीम प्रोटीन, दूसरा होता है हम लोग का non heme protein. Non heme protein. तो हीम प्रोटीन में आता है हम लोग का hemoglobin और myoglobin, और दूसरा आता है हम लोग का नॉन हीम में heamoerithrine, heamocyanin. ठीक है, तो पर्टिकुलर टॉपिक देखेंगे एक एक करके। सबसे पहले हम लोग देखते हैं hemoglobin. तो hemoglobin जो बना होता है वो हीम और ग्लोबिन प्रोटीन से बना होता है। अभी जो हीम होता है वो पोर-, porphyrin ring प्लस आयरन का बना होता है। तो जब हम लोग को hemoglobin पढ़ना है तो उससे पहले हम लोग को porphyrin ring के बारे में पढ़ना पड़ेगा। तो पहले हम लोग देखते हैं porphyrin ring. ठीक है, तो this is a porphyrin ring, ये वाला देख सकते हैं हम लोग, porphyrin ring है। ये बनता कैसे है, इसका इंट्रोडक्शन अगर हम बोल, बोल सकते हैं, ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। It is a macrocyclic pyrrole ring, macrocyclic pyrrole ring, ठीक है, that can be synthesised. यहाँ पे पायरोल है, पायरोल का रिएक्शन करा रहे हैं हम लोग फॉर्मेल्डिहाइड के साथ, तो एक मैक्रोसाइक्लिक रिंग बनता है जिसको हम लोग porphyrin ring कहते हैं। इसमें क्या बोलते हैं हम लोग, डायरेक्ट यहाँ पे ऐसे कर लीजिएगा आप, यहाँ पे चार नाइट्रोजन और यहाँ पे पायरोल रिंग बना लेंगे और यहाँ पे एक एक ऐसे जोड़ देंगे और अल्टरनेट डबल बॉन्ड लगा देंगे। ठीक है, तो ये हम लोग का बन जाएगा पायरोल रिंग। बनाने का बहुत इजी तरीका है। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसके स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ते हैं। तो four pyri, uh, pyrrole molecules are cyclically, cyclically link together by methene bridges. ये जो ब्रिज बनाया अभी मैंने, ये बीच वाला, इसको बोलते हैं methine bridge. All four pyrrole ring are interlinked by alpha carbon. Alpha carbon कैसे? ये हम लोग का फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप के जस्ट बगल वाला कार्बन क्या होता है, अल्फा कार्बन। तो ये अल्फा कार्बन दूसरे वाले अल्फा कार्बन के साथ ऐड है, इसलिए यहाँ पे बोले हैं अल्फा कार्बन के साथ इंटरलिंक्ड है। Porphyrin ring is aromatic in nature as it obey Huckel rule. हमने अभी देखा कि जो हम लोग पायरोल रिंग यहाँ पे बनाए थे उसमें टोटल इलेवन डबल बॉन्ड पाए जाते हैं और होते हैं यहाँ पे दो लोन पेयर। तो टोटल अगर देखा जाए तो टोटल हो जाते हैं यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स, जो कि होता है एरोमेटिक। यहाँ पे four N plus two Huckel rule को यहाँ पे फॉलो करता है। Total twenty six pi electrons are present, eleven यहाँ पे डबल बॉन्ड हो जाते हैं और टू लोन पेयर, तो यहाँ पे चार और इसका बाईस, टोटल कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स, तो छब्बीस हो गए।
Five, ten, fifteen, twenty position are called meso position. ये जो पोजीशन यहाँ पे मिल रहा है हम लोग को, ये फाइव नंबर, ये टेन नंबर, ये फिफ्टीन और ये ट्वेंटी, इसको बोलते हैं हम लोग मीजो पोजीशन। ठीक है। It absorb light, visible light and ये पर्पल कलर। तो porphyrin ring का अगर कोई कलर पूछे तो क्या बोलेंगे, पर्पल कलर का है। ठीक है। स्पेक्ट्रोस्कोपिक स्टडी देखते हैं porphyrin रिंग का। तो यहाँ पे यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी में पहले देखेंगे तो इसमें हम लोग को मिलता है मेनली एक सोरबेट बैंड जो कि मिलता है हम लोग को 450 नैनोमीटर पे, और यहाँ पे चार क्यू बैंड मिलता है। एक यहाँ पे लिखा हुआ भी है मेटल फ्री porphyrin, मतलब मेटल फ्री porphyrin का मतलब है कि porphyrin रिंग में अभी मेटल ऐड नहीं हुआ है। तो the neutral metal free porphyrin gives an intense band at 450 nanometre called Soret band. तो वही देखा अभी मैंने, बताया मैंने अभी कि 450 नैनोमीटर पे यहाँ क्या मिलता है, यहाँ पे सोरेट बैंड मिलता है। In addition to Soret band four other bands are also observed, ठीक है, in the range 500 to 600 nanometre and these bands are called Q bands. तो क्यू बैंड्स भी मिलते हैं कितने टोटल, चार। In case of metallated porphyrin Soret bond, Soret band broaden and Q band disappears. मतलब जब यहाँ पे मेटलेटेड porphyrin रहेगा तो यहाँ पे सिर्फ एक सोरेट बैंड मिलेगा। ठीक है। अब हम लोग देखते हैं proton N M R, one H N M R भी बोलते हैं इसको। तो जब मेटल फ्री porphyrin रिंग रहता है तो free porphyrin ring give three signals in one H, मतलब proton N M R spectroscopy in the intensity ratio eight ratio four ratio two, that is four. अगर हम लोग बोलें इसको और सिंप्लीफाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, four ratio two ratio one. ठीक। तो यहाँ पे हम लोग पिछले साल भी पढ़े थे, पिछले सेमेस्टर में भी पढ़े थे शील्डिंग और डीशील्डिंग इफेक्ट। तो यहाँ पे टी एम एस क्या होता है, रेफरेंस होता है, इसके इधर जाते हैं तो शील्डिंग, इधर जाते हैं तो डीशील्डिंग। ठीक है। तो यहाँ पे eight proton of four pyrrole system gives a signal lambda equal to यहाँ पे एट पी पी एम, मतलब यहाँ पे लेमडा जो है एट पी पी एम पे मिलता है। यहाँ पे हम लोग को फोर पायरिन पायरोल रिंग का जो एट का हाइड्रोजन है वो यहाँ पे मिलता है। और यहाँ पे four proton of meso position, meso position पे एक एक हाइड्रोजन है, उसका सिग्नल कहाँ आता है, seven point five P P M पे। ऐसे ही एक और बच रहा है, two protons that are attached to nitrogen atom inside the macrocyclic ring appears at diamagnetic region of the ring current. ठीक है, जो सेंटर पे प्रेजेंट था, यहाँ पे हम लोग देखे थे पिछले बार कि यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन और एक यहाँ पे था, तो वो दोनों मिलके यहाँ पे एक और सिग्नल देंगे। ठीक है, मेटेलोपोरफायरिन देखते हैं। मेटेलोपोरफायरिन अभी हम लोग देखे थे फ्री porphyrin रिंग को, अब हम लोग देखते हैं मेटेलोपोरफायरिन। तो porphyrin ring is a macrocyclic ligand system in which four nitrogen atoms are lone pair donor and are present in tetragonal plane. ठीक है, टेट्रागोन प्लेन ऐसे होता है कुछ, यहाँ पे one ninety sorry one zero nine point five degree का एंगल बनता है यहाँ पे, टेट्रागोनल प्लेन में होता है। When porphyrin ring is treated with base like NaOH, dianions of porphyrin is formed which combines with a suitable metal to give metalloporphyrin ring. ठीक है, मेटेलोपोरफायरिन मिल जाता है यहाँ पे, देख रहे हैं हम लोग porphyrin का यहाँ पे NaOH के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, तो यहाँ से दो H plus बाहर निकलेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सब यहाँ पे लोन पेयर बन जाएंगे। यहाँ से एक हाइड्रोजन निकला, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकला, तो लोन पेयर छोड़ के निकल गया। तो यहाँ पे फिर आएगा आयरन और यहाँ पे सेंटर पे बन जाएगा। अब इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम लोग हीम। ठीक है, due to extended conjugation bathochromic shift arises due to which all porphyrin are intense in colour. Bathochromic shift क्या होता है, लैम्डा मैक्स की वैल्यू इंक्रीज करती है। ठीक है, यही होता है हम लोग का बेथोक्रोमिक शिफ्ट। चलिए अब आते हैं हम लोग मेन अपने टॉपिक पे, hemoglobin. तो हमने अभी तक देखा कि hemoglobin में हीम और ग्लोबिन से मिलकर बना होता है hemoglobin. हीम क्या होता है, चार पायरोल रिंग होते हैं, porphyrin यहाँ पे porphyrin रिंग होगा और एक आयरन होगा। ठीक, ऐसे ही यहाँ पे क्या होंगे, चार आयरन porphyrin रिंग प्रेजेंट होंगे। ग्लोबिन में ग्लोब्यूलर प्रोटीन होगा, इसमें कितने पेप्टाइड बॉन्ड, पेप्टाइड चेन होंगे, चार पेप्टाइड चेन। ठीक है, दोनों की संख्या चार चार रहेगी। The red colouring matters of blood, यहाँ पे कुछ इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। Blood pigment of vertebrates, molecular weight होता है sixty four thousand five hundred unit. It transport oxygen from lung to tissue. Sixty five percent of iron metal is use to transport oxygen through haemoglobin. In hemoglobin iron has six octahedral coordinate coordination site. Out of six coordination site four is covered by nitrogen atoms. वही है porphyrin रिंग में हम लोग देखे थे चार यहाँ पे लोन पेयर डोनर होते हैं नाइट्रोजन, तो उससे यहाँ पे यहाँ पे चार कोऑर्डिनेटेड चार कोऑर्डिनेशन बॉन्ड यहाँ पे दिख गया हम लोग को। Atom of porphyrin ring. In fifth coordination site iron is coordinated to nitrogen atom of histidine. ठीक है, हिस्टिडीन क्या होता है, अमाइनो एसिड होता है, उससे जुड़ा रहता है, ये एक टाइप का ग्लोबुलर प्रोटीन होता है। In deoxyhemoglobin Six position water molecule is coordinated to iron. मतलब अगर हम लोग डीऑक्सीजनेट डीऑक्सी hemoglobin का बात करें तो सिक्स्थ जो कोऑर्डिनेशन साइट होता है वो होता है वाटर का। And in oxy hemoglobin dioxygen molecule is joined at this position. मतलब जब ऑक्सी hemoglobin का बात करेंगे तो वहाँ पे सिक्स्थ जो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनेगा वो oxygen के साथ बनेगा, और अगर डीऑक्सी डी डीऑक्सी hemoglobin का बात करें तो सिक्स्थ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड जो बनेगा वो वाटर के साथ बनेगा। स्ट्रक्चर ऑफ एक्टिव साइट देते हैं। अभी हम लोग जो बनाए थे स्ट्रक्चर बड़ा सा, उसको हम लोग यहाँ पे शॉर्ट कर दिए हैं, क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन क्या है, लोन पेयर डोनर है, तो सीधे यहाँ पे चार यहाँ पे नाइट्रोजन लिख दिए हम लोग। यहाँ पे आप देख के बता सकते हैं कि कौन सा है ये, ऑक्सीजनेटेड है या फिर डीऑक्सीजनेटेड। मैंने बताया था कि यहाँ पे चार जो होते हैं porphyrin ring के नाइट्रोजन होते हैं वो डोन डोनेट करते हैं, और एक होता है नाइट्रोजन वो हिस्टिडीन प्रोटीन का होता है। सिक्स जो कोऑर्डिनेशन होता है अगर वाटर के साथ है तो हम लोग समझ जाएंगे कि वो कौन सा है, डीऑक्सी hemoglobin है। यहाँ पे oxygen अटैक किया तो इसको रिप्लेस करेगा और खुद आके जुड़ जाएगा, तो ये बन जाएगा ऑक्सी hemoglobin. ठीक है, कुछ कुछ यहाँ पे हम लोग बातें देखते हैं क्या क्या है। ये एक hemoglobin का स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप बना सकते हैं अपने notes में भी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्ट्रक्चर पूछता ही है। डीऑक्सी hemoglobin का बात करते हैं। It is reduce form of hemoglobin, मतलब जो डीऑक्सी hemoglobin होता है वो रिड्यूस फॉर्म होता है hemoglobin का। Oxidation state of iron is plus two and iron is in high spin conjugation configuration. मतलब यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन जो फॉर्म होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है आयरन का प्लस टू होता है, और यहाँ पे हाई स्पिन कॉन्फ़िगरेशन पाया जाता है। मतलब यहाँ पे टी टू जी में फोर इलेक्ट्रॉन होंगे, देखते हैं ऐसे टी टू जी में कितने इलेक्ट्रॉन, फोर इलेक्ट्रॉन, और ई जी में दो इलेक्ट्रॉन, तो ये हो जाएगा। It is para paramagnetic, यहाँ पे देख सकते हैं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक। और जो पैरामैग्नेटिक होता है वो ई एस आर एक्टिव भी होता है। F E N bond distance is relatively high, मतलब आयरन और नाइट्रोजन का जो बॉन्ड है वो हाई होता है यहाँ पे, मतलब बड़ा होता है। अब बात करते हैं ऑक्सी hemoglobin का। It is oxidise form of haemoglobin. Deoxy haemoglobin, hemoglobin क्या था, रिड्यूस फॉर्म था, और ये क्या हो जाएगा, oxidise. Oxidation state of iron is plus two but it is in low spin configuration. ये मेन जो आ, है यहाँ पे डिफरेंस जो है, मतलब डीऑक्सी hemoglobin में जो होता है प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, पर वहाँ पे हाई स्पिन कॉन्फ़िगरेशन था, यहाँ पे जस्ट उल्टा हो जाता है, प्लस टू में रहता है पर यहाँ पे लो स्पिन कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है, मतलब टी टू जी में सारा इलेक्ट्रॉन आ जाएगा तो टी टू जी सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग टी टू जी में कितने, छः इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन, सब क्या है, पेयर्ड है, मतलब यहाँ पे डायमैग्नेटिक हो जाएगा, और जो डायमैग्नेटिक होता है वो ई एस आर इनएक्टिव होता है। Iron nitrogen bond distance is relatively short. तो ऑक्सी hemoglobin का बात करें तो यहाँ पे बॉन्ड शॉर्ट होता है, और डीऑक्सी hemoglobin का बात करें तो आयरन और नाइट्रोजन का बॉन्ड क्या होता है, बड़ा होता है। फंक्शन ऑफ ग्लोबिन, ग्लोबिन करता क्या है एक्चुअली में? Free hemoglobin, free heme is aqueous solution, in aqueous solution bind with O two to form oxydimer known as hematin which is unable to transport oxygen. तो यहाँ पे क्या करता है, अगर हम लोग का हीमोग्लो-, ग्लोबिन प्रोटीन नहीं प्रेजेंट है तो हीम oxygen के साथ ऑक्सीडाइमर बना लेता है, जिसको हम लोग बोलते हैं हीमेटिन, और ये अनेबल टू ट्रांसपोर्ट oxygen होता है, मतलब ये ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकता है oxygen का। तो अगर ये बन जाता है, हीमेटिन बन जाता है, तो oxygen का ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो ग्लोबिन क्या करता है, इसको बनने नहीं देता है। तो जब बनने नहीं देगा तो क्या होगा, oxygen का ट्रांसपोर्ट आराम से होगा। फोर स्टेप प्रोसेस होता है। स्टेप फर्स्ट में binding of dioxygen with first molecule of heme. यहाँ पे oxygen है, फर्स्ट मॉलिक्यूल ऑफ हीम के साथ यहाँ पे बाइंड किया तो एक ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा। इन एब्सेंस ऑफ ग्लोबिन, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, दूसरा स्टेप आ रहा है जिसमें एब्सेंस ऑफ ग्लोबिन में देख रहे हैं। Bounded dioxygen attack to second heme molecule forming a mu peroxo complex with iron in plus three oxidation state. तो यहाँ पे आयरन था, दूसरे आयरन पे अटैक किया ये वाला, तो यहाँ पे म्यू पेरोक्सो कॉम्प्लेक्स बना लिया। Cleavage of mu peroxo complex resulting in formation of two molecules of ferryl complex, ये फेराइल है, ठीक है, ferryl complex with iron in plus four oxidation state. तो यहाँ पे ये बॉन्ड टूटता है, सीधे सीधे बोल रहा है, और यहाँ पे टू फेराइल कॉम्प्लेक्स बन जाता है, जिसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना होता है, प्लस फोर होता है। ऑक्सीडेशन नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप मार्क करते चलिएगा, notes लिखेंगे तो notes में भी यहाँ पे अच्छे से उसका ऑक्सीडेशन स्टेट लिखते जाइएगा। स्टेप फोर में finally ferryl complex attract another heme unit and iron oxydimer called as hematin, ठीक है, तो हीमेटिन बन गया। ग्लोबिन क्या करता है, globin chain prevents oxyhaemoglobin to bind with another heme in second step through steric hindrance and stop further reaction. मतलब यहाँ पे हम लोग देखें, यहाँ पे क्या था, ग्लोबिन के एब्सेंस में हो रहा था, अगर ग्लोबिन होगा तो ये सब रिएक्शन होगा ही नहीं, तो हीमेटिन का फॉर्मेशन नहीं होगा, तो oxygen आराम से ट्रांसपोर्ट हो सकता है। तो hemoglobin में आज के लिए इतना ही। दूसरे वीडियो में हम लोग देखेंगे कोऑपरेटिव इफेक्ट क्या होता है, उसके आगे भी कुछ टॉपिक्स हैं, और एक वीडियो में मैं कवर करूँगा myoglobin, ठीक है, मतलब कल ही के टॉपिक में हो सकता है कि दोनों कंप्लीट हो जाए, और नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में heamoerithrine और heamocyanin को भी कवर कर देंगे।
तो आज के लिए इतना ही। होप अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना जितना हो सके, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.